हेलो गाइस, आज इस वीडियो पे आप स्क्रीन पे डेफिनेटली ALOK INDUSTRIES का नाम देख रहे हैं, लेकिन सिर्फ ये वीडियो ALOK INDUSTRIES को इंक्लूडिंग नहीं करेगा। ALOK INDUSTRIES के साथ साथ RELIANCE INDUSTRIES और FUTURE GROUP के जितने कंपनीज हैं सभी को एक साथ इस वीडियो पे मैं आपको एक खबर के साथ रूबरू कराऊंगा और उस खबर के माध्यम से आप देखिएगा इन सभी स्टॉक्स पे मंडे को बहुत ज़बरदस्त तेज़ी, यानी कि अपर सर्किट ALOK INDUSTRIES में और FUTURE GROUP के बहुत सारे शेयर्स में, चाहे वो फ्यूचर फैशन हो, फ्यूचर रिटेल हो और जितने भी हैं सभी कंपनीज़ में आपको अपर सर्किट देखने को मिलेगा। जी हाँ, आपको एक खबर मैं बताऊंगा, खबर की पूरी जानकारी लेके जाइएगा, पूरी केस स्टडी में बताने वाला हूं कि FUTURE GROUP, RELIANCE INDUSTRIES और ALOK INDUSTRIES में ऐसी क्या खबर आई है। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पे एक बार झलक दिखाऊंगा ट्रेडिंग सेशन की। तो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, और मैंने कहा भी था बीच में जब ये इक्कीस रुपया के आसपास में, इक्कीस रुपये अस्सी पैसे के आसपास में आया था, तब भी मैंने कहा था और इससे नीचे नहीं जाएगा स्टॉक। और देखिए नीचे नहीं गया, आप देखिए यहाँ से स्टॉक आपको अपर सर्किट लगाता दिखेगा। मैंने इस वीडियो के माध्यम से ये भी कहा था कि देखिए आ, ये जो प्रॉब्लम हो रही है अभी RELIANCE INDUSTRIES FUTURE GROUP के डील को लेकर काफ़ी ज़्यादा व्यस्त है और ये व्यस्तता हटेगी। इस बार की रिजल्ट भी बहुत तगड़ी हुई है, आपने देखा होगा ALOK INDUSTRIES का। तो इन सभी को इंक्लूड करते हुए सबसे पहले हम लोग, जी हाँ, खबर एकदम ज़बरदस्त है। सभी स्टॉक्स में आपको बहुत ज़्यादा मोमेंटम देखने को मिलेगा, चाहे वो RELIANCE INDUSTRIES हो, FUTURE GROUP की कंपनी हो, ALOK INDUSTRIES हो, सभी में तेज़ी देखने को मिलेगा। CCI clears RELIANCE Futures deals despite Amazon objection. Amazon ने जो ऑब्जेक्शन किया था कि FUTURE GROUP RELIANCE INDUSTRIES के साथ अपना जो डील है वो फाइनल नहीं कर सकती है, क्योंकि सिंगापुर एट्रीब्यूशन पे केस किया गया था, इसके अगेंस्ट में ऑब्जेक्शन किया गया था। सिंगापुर एट्रीब्यूशन में इसलिए गए थे अमेजॉन क्योंकि वहाँ पे क्विक डिसीजन होता, टाइम टेकन नहीं होता। और देख-, देखिए जिस हिसाब से वहाँ पे डिसीजन आया, वहाँ पे डिसीजन पेंडिंग रही और ये जो केस थी वह सेबी और कम, यहाँ पे competition commission of India CCI, इन दोनों के हाथ में चली गई, इन्हीं के पास में सारी चीज़ें थी। इस खबर पे पूरा क्लियर ये चीज़ कहा गया है, the competition commission CCI approves RELIANCE Retail's acquisitions of the Future Group's retail assets on Friday. मतलब कल ही ये खबर आई है और मार्केट क्लोज होने के बाद खबर आई है। बहुत ज़बरदस्त खबर है। RELIANCE INDUSTRIES आपको आग लिख-, आग लगाता दिखेगा सोमवार को, मंडे को। साथ ही ALOK INDUSTRIES पर अपर सर्किट लगना तय है, क्योंकि इस रिटेल सेगमेंट को लेके, FUTURE GROUP के रिटेल सेगमेंट को लेके ALOK INDUSTRIES का भी बहुत बड़ा जो मैन्युफैक्चरिंग हब है और यहाँ पे जो इनके सेल्स होंगे वो जुड़ा हुआ है। और ये प्रॉब्लम आ रही थी कि ये डील शायद फाइनलाइज नहीं हो। देखिए, आप चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिएगा कि RELIANCE INDUSTRIES यूँ ही RELIANCE INDUSTRIES नहीं कही जाती है। FUTURE GROUP के डील को लेके क्यों इतना परेशान थी RELIANCE INDUSTRIES? देखिए, FUTURE GROUP के डील के बिना RELIANCE INDUSTRIES एकदम एट ए टाइम पूरे इंडिया के सभी सिटीज़ में धूम नहीं मचा पाती, क्योंकि FUTURE GROUP के बहुत सारे आप देखेंगे कि लॉजिस्टिक के साथ साथ वेयर हाउस, होलसेल, रिटेल, ये सभी सेगमेंट पे आ, FUTURE GROUP का ऑलरेडी मॉल बना हुआ। आ, आपने बिग बाज़ार का नाम सुना होगा और FUTURE GROUP के जितने भी आ, मॉल हैं अलग-अलग डिफरेंट सिटीज़ पे डिफरेंट डिफरेंट नेम से, और ये एक बार में RELIANCE INDUSTRIES क्या करेगी, इनके सभी मॉल्स को यूज कर पाएँगे और अपना प्रोडक्ट बेच पाएँगे, और वो भी बी टू सी मतलब बिजनेस टू कंज्यूमर्स का सेल होगा। मतलब बीच में जो होलसेल और उसके बाद रिटेल और उसके बाद कंज्यूमर आता था, बिजनेस से आता था होलसेल पे, होलसेल से माल जाता था रिटेलर्स दुकान में, और ये जो रिटेलर्स बेचते थे वो हमारे पास आता था कंज्यूमर के पास में। तो यहाँ बीच का जो दो सीन है वो गायब होने वाला है RELIANCE JIO MART से, जियो मार्ट से, और ये हमारे पास डायरेक्ट पहुँचेगा। तो इनका जो कमीशंस था वो कहीं ना कहीं रेट में आपको फ़र्क दिखेगा, और इसीलिए RELIANCE INDUSTRIES मैन्युफैक्चरिंग हब ही बना रही है। आपने देखा होगा कुछ दिन पहले फर्नीचर्स की एक कंपनी को एक्वायर किया, ALOK INDUSTRIES टेक्सटाइल को कंपनी को इन्होंने एक्वायर किया। उसके बाद इन्होंने एक टॉयज़ मेकिंग कंपनी को एक्वायर किया, नाम मैं भूल रहा हूँ। बीच में और भी कंपनीज़ को एक्वायर की गई है, छोटे-छोटे कंपनियों को, जिसका नाम आपने नहीं सुना होगा, हमने भी न्यूज़ के माध्यम से बहुत ज़्यादा उसे कवर नहीं किया होगा। एक ड्रोन बनाने वाली कंपनी को RELIANCE INDUSTRIES ने एक्वायर किया। तो पूरा प्लान जो है वो ऑलरेडी तय है और उस प्लान पे काम हो रहा था, लेकिन बीच में FUTURE GROUP की डील के वजह से क्या हो रहा था, इनका जो बिजनेस सेटअप था, जो ये पूरे एक बार में इंडिया के टॉप मोस्ट सिटीज़ में उतरने वाली है, वो FUTURE GROUP के पूरे रिटेल सेगमेंट को, होलसेल को, लॉजिस्टिक को, वेयर हाउस सारे को बिना यूज किए हुए इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी इतना जल्दी तैयार नहीं कर सकती है। RELIANCE INDUSTRIES के पास पैसे की कमी नहीं है, लेकिन जो टाइम है वो टाइम को किस हिसाब से मैनेज किया जाए तो retail segment sorry FUTURE GROUP को एक्वायर किया जाए। लगभग 18 से भी ज़्यादा इनके मॉल्स वगैरह FUTURE GROUP के अट्ठारह सिटीज़ से भी ज़्यादा जगहों पे आपको इनके मॉल्स मिलेंगे डिफरेंट डिफरेंट नेम से। तो आप देखिएगा, ये बहुत बड़ी खबर है, सिर्फ ALOK INDUSTRIES के लिए नहीं है, मैं ऐसा नहीं कहूँगा। यहाँ पे देखिए, the deal requires approval from CCI, the Security and the Exchange Board of SEBI and the National Company Law Tribunal NCLT. In addition to no objection certification from creditors and minority shareholders, Reliance has sought the CCI's note for the deal of September 23. अभी आ, अब क्या होगा, अब देखिए इस खबर से डेफिनेटली इनको प्रॉफिट होने वाला है RELIANCE INDUSTRIES को, ठीक है। और ये जो अमेज़न वाली बात थी वो मैंने पहले भी कहा था कि देखिए डील तो फाइनल होके रहेगी, डील नहीं फाइनल होती तो FUTURE GROUP पूरी तरीके से बर्बाद हो जाती। और FUTURE GROUP ने तो अपना हाथ खड़ा कर ही लिया था, इन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि अगर ये डील फाइनल नहीं हुई तो फिर कंपनी दिवालिया प्रोसेस पे जा सकती है, जिस पे सारे बैंकर्स को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती थी। जी हाँ, जिन्होंने पैसे दे के रखा FUTURE GROUP को, FUTURE GROUP को क्या होने वाला था, इन्होंने तो पैसे लोन पे लेके ही काम किया था और पैसे किन के डूबते, बैंकों के। तो बैंकों का कोलैप्स होना मतलब बहुत बड़ा झटका होना, इसीलिए ये डील फाइनल होनी थी। और मैंने आपको कहा था कि ये डील फाइनल होगी। चौबीस हज़ार करोड़ की ये ओवरऑल डील थी और देखिए ये डील लगभग उसी राह पे जा रही है और ये फॉर्मेलिटीज़ होगी अगर दो चार और थोड़ी सी प्रॉब्लम आए, लेकिन आप डेफिनेटली इस चीज़ को मान के चलिए कि RELIANCE INDUSTRIES जो गवर्नमेंट के साथ इतने अच्छे रिलेशन के साथ में है और उनका डील ना हो ऐसा मुझे बिल्कुल नहीं लगता। आपको क्या लगता हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिएगा और इन्जॉय कीजिएगा। मंडे को अगर आपने FUTURE GROUP की किसी कंपनीज़ का माल उठा रखा है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए ऑलरेडी सभी स्टॉक्स में लगभग अपर सर्किट के आसपास में क्लोजिंग की है। फ्यूचर कंज्यूमर हो, फ्यूचर इंटरप्राइजेज हो, फ्यूचर रिटेल डीवीआर हो, फ्यूचर लाइफ स्टाइल हो, सब में बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगा। फ्यूचर मार्केट नेटवर्क हो या फ्यूचर रिटेल हो, आप देखिएगा सभी में अपर सर्किट लगता दिखेगा। फ्यूचर सप्लाई चेन है, ये खबर RELIANCE INDUSTRIES को भी बहुत ऊपर तक ले जाएगी। RELIANCE INDUSTRIES कल के ट्रेडिंग सेशन पे बहुत ज़्यादा कमज़ोर था, आ, पिछले कुछ दिनों से ही कमज़ोर है। 2000 के लेवल को इन्होंने तोड़ के 1800 के समथिंग, 1860 या 1865 के आसपास में क्लोजिंग किया है। तो आप देखिएगा RELIANCE INDUSTRIES टू, 2000 के आसपास में जाता दिखेगा। 2000 में रेजिस्टेंस होगा, 2000 को क्रॉस करते ही ये स्टॉक और बुलिश हो जाएगा और अपने 52 वीक हाई 2320 या 2340 के आसपास में है, उसे छूने की कोशिश करेगा। ये इतनी बड़ी खबर है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ आपको सारी चीज़ें बता पाया हूँ इंक्लूडिंग करके।
अगर सारी चीज़ें समझ में आई तो एक बार ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एकदम कीजिएगा। और जो लोग इस चीज़ से डरते थे उन लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिएगा कि RELIANCE की डील FUTURE GROUP के साथ कंप्लीट होने के कगार में है और ये डील ALOK INDUSTRIES को भी बहुत ऊपर तक ले जाएगी। ठीक है, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा चैनल विजिट करने के लिए, हमारे वीडियोस देखने के लिए। Thank you.